आपने देश को इतना पागल बना रखा है ना, इतना मूर्ख बना रखा है, आपने ऐसा समझ रखा है कि इस देश में इंसान नहीं गधे रह रहे हो। आप कहते हैं modi जी की दाढ़ी से पाकिस्तान डर रहा है, कभी कहते हैं modi जी की लाल आंख से चाइना डर रहा है। अरे modi जी की अगर दाढ़ी से पाकिस्तान डर रहा है तो सरहद पे जवान काहे के लिए खड़े हैं? बीजेपी नेताओं के होंगे दो दो बाप, हमारे एक ही बाप है, हमारे नहीं है दो बाप। आपके होंगे modi जी बाप और इस देश के, हमारे बाप नहीं है। आपको शौक है नए नए बाप बनाने का, आप बनाइए, हमें शौक नहीं है कोई भी। अच्छा, हम बीजेपी विरोधी हैं। ये किसान, ये किसान लग रहा है आपको?
मैं किसान नहीं हूँ।
ये किसान है आप?
गाजीपुर पे तो विरोधी है ना modi के।
अच्छा, यहाँ विरोधी है यहाँ पर। आप एक पूरा देश में, पूरे देश में तो गाजीपुर नहीं बना हुआ, पूरे देश में विरोधी घूम रहे हैं और जूता लेके स्वागत करने की तैयारी में आदमी अपनी माँ से मिलने जाता है तो कैमरामैन साथ लेके जाता है कि यहाँ से हाथ पकड़ूं माता जी का या यहाँ से पकड़ूं, इधर लाइट तो नहीं पड़ रही, इधर से फोटो अच्छी आ रही है या इधर से फोटो अच्छी आ रही है।
जो है। नमस्कार, मैं शालिनी झा और आप देख रहे हैं PRB. इस समय हम मौजूद हैं गाजीपुर बॉर्डर पर और चर्चा करने के लिए हमारे साथ काफ़ी लंबे वक्त बाद एक बार फिर से आ गए हैं mohit sharma, जो तमाम मुद्दों पर अपनी बेबाकी से राय रखते हैं और modi सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाना कभी भी नहीं भूलते। आने वाले वक्त में विधानसभा चुनाव है, kisan andolan भी एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है, साथ ही कई पार्टियां जो है अब चुनाव को लेकर सक्रिय नजर आ रही हैं। क्या लग रहा है मोहित, आज एक सर्वे आया है जिसमें कहा गया है कि kisan andolan को जो रद्द करने का फैसला प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने लिया है, उसका कहीं ना कहीं उन्हें फ़ायदा पांचों राज्यों में दिखता हुआ नजर आ रहा है।
देखिए, जो भी सर्वे आते हैं मैं सर्वों पे यकीन करना बंद कर दिया है। बिहार चुनाव से, बंगाल चुनाव से मैं सर्वे पे यकीन करता ही नहीं हूँ। पूछिए जब जब, क्योंकि सर्वे ने कहा है कि modi जी सत्ता में वापसी कर रहे हैं, मतलब कह दीजिए कि modi जी सत्ता से बाहर हो रहे हैं। और जब उन्होंने कहा कि modi जी जो हैं वो सत्ता में नहीं आएंगे, तो इसका मतलब समझ लीजिए कि modi जी सत्ता में आ रहे हैं। तो भैया सर्वों पे यकीन करना बिल्कुल सीधे तौर पे झूठ है।
अच्छा, तो आपको सर्वे पे भरोसा नहीं है, लेकिन लोगों का भी मानना है कि योगी सरकार जो है काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, लोकप्रिय नेता बताए जा रहे हैं लोगों की ओर से, इस पर भी भरोसा नहीं करेंगे आप?
लोगों की जान लेना अच्छा काम है, बताइए, लोगों की जान लेना अच्छा काम है, बताइए ना आप मुझे, लोगों की जान लेना क्या अच्छा काम है? आप बताइए, अच्छा काम है हाँ या ना?
अगर ये अच्छा काम नहीं है, है ही नहीं अच्छा काम, लेकिन फिर भी लोकप्रिय तो बताए जा रहे हैं ना लोगों की ओर से।
अच्छा काम नहीं है ना। अरे भाई, अगर एक लोकप्रिय तो एक क्रिमिनल भी होता है, और योगी जी भी तो क्रिमिनल ही हैं, क्रिमिनल ही हैं योगी जी। amit shah जी तड़ीपार हैं, तो क्रिमिनल आदमी आज के टाइम में सबसे ज़्यादा फेमस है, चाहे वो उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री हो चाहे देश का गृह मंत्री हो, दोनों ही अपराधी हैं और दोनों ही फेमस हैं। तो लोकप्रियता तो एक क्रिमिनल को भी मिलती है और मिल रही है इस देश में। और modi जी ने तो मन की बात में क्या लिखा है कि उन्हें कुर्सी नहीं चाहिए। आज देखा ना आपने क्या बोला मन की बात में कि उन्हें, हाँ
सत्ता चाहिए, सत्ता नहीं चाहिए, आ, लोगों का, लोगों का काम।
आपने आपके जबान पे सच आ ही गया, उन्हें वाक्य में सत्ता ही चाहिए और सेवा करने का इन्हें इतना ही शौक है। जो आदमी अपनी माँ की सेवा नहीं कर पा रहा। जो आदमी अपनी माँ से मिलने जाता है तो कैमरामैन साथ लेके जाता है कि यहाँ से हाथ पकड़ूं माता जी का या यहाँ से पकड़ूं, इधर लाइट तो नहीं पड़ रही, इधर से फोटो अच्छी आ रही है या इधर से फोटो अच्छी आ रही है।
ये सिर्फ modi ही करते हैं क्या? भाजपा के नेता ही ये करते हैं?
मेरे ख्याल से प्रधानमंत्री कार्यालय में एक कमरे में इतनी जगह तो होगी कि प्रधानमंत्री अपनी माता जी को रख सकें। अगर आप रामायण और गीता की भी बात करते हैं, राम और कृष्ण की भी बात करते हैं, तो राम और कृष्ण की रामायण और गीता में भी यह बताया गया है कि भगवान से पहले माता और पिता होते हैं। ये आदमी ऐसे हैं कि जो मात्र चंद वोटों के खातिर अपनी बूढ़ी माँ को नोटबंदी की लाइन में लगा देते हैं। आप उनकी माता जी से ही पूछिए कि उनकी माता जी ने चार हज़ार निकाले थे या चार हज़ार करोड़, कि उनकी माता जी कभी लाइन में ही नहीं लगी। तो प्रधानमंत्री modi जी जो हैं उनको सेवा से कोई फर्क नहीं है, वो लोगों की जान लेना उचित समझते
लेकिन वो तो कहते हैं कि जनता की सेवा मेरे हम हमारी पार्टी के लिए सर्वप्रिय धर्म है, हमें जब जनता याद करेगी हम उनके बीच में मौजूद होंगे।
हैं। जनता आपको बिल्कुल याद नहीं करती है, आपको याद करती है गुजरात में जसोदा बहन, आप वहाँ जाइए उनसे मिलिए, आपको जनता बिल्कुल याद नहीं करती। और जनता तो आपसे इतनी ज़्यादा नाखुश है, जनता तो आपसे हाथ जोड़ रही है, आपसे कोई जनता आपको याद नहीं कर रही है देश की। आप
कहाँ जनता, जनता तो कह रही है हम काफ़ी खुश हैं बीजेपी के कार्य से।
कौन सी जनता खुश है? कौन सी जनता?
सर, सर्वे नहीं देखा है
ए, आप इतने सारे लोग हैं, एक मिनट, आप इतनी देखिए बहुत सारे लोग हैं।
ये तो kisan andolan तो वैसे ही विरोधी है बीजेपी के,
अच्छा, हम बीजेपी विरोधी हैं। नहीं, एक मिनट, इधर, ये किसान, ये किसान लग रहा है आपको?
मैं किसान नहीं हूँ।
ये किसान है आपको?
गाजीपुर पे तो विरोधी है ना modi के।
अच्छा, यहाँ विरोधी है यहाँ पर हैं। आप एक पूरा देश में, पूरे देश में तो गाजीपुर नहीं बना हुआ, पूरे देश में विरोधी घूम रहे हैं और जूता लेके स्वागत करने की तैयारी में हैं। और उनसे पहले स्वागत कहीं आप जैसे पत्रकारों का ना हो जाए, क्योंकि modi जी से ज्यादा तारीफ modi जी की तो आप ही करते हैं।
हम modi जी की तारीफ नहीं कर रहे हैं, हम आपको एक सर्वे का नतीजा बता रहे हैं।
कौन सा सर्वे है? कौन सा सर्वे? कौन सा सर्वे?
नेशनल मीडिया द्वारा, मेन स्ट्रीम मीडिया द्वारा जारी किया गया हाल ही में।
मेन स्ट्रीम मीडिया सबसे बड़ी modi जी की दलाली करती है। मेन स्ट्रीम मीडिया को modi जी की तरफ से मुझे लगता है पंद्रह लाख का पैकेज मिला है, इसलिए वो modi जी की दलाली करती है। आपको मिला है? आपको मिला?
नहीं, मुझे नहीं मिला है।
आपको नहीं मिला? थोड़ा कम मिला होगा, थोड़ा कम मिला होगा। मिला तो है, मिला तो है, आपके चेहरे की स्माइल बता रही है।
लेकिन मैं लेकिन मैं modi की तारीफ कहाँ कर रही हूँ?
अच्छा, तो आप क्या कर रही हैं अब तक? नहीं नहीं, अब तक
मैं तो मैं तो आपको एक फैक्ट बता रही हूँ कि ऐसा वाकई हो रहा है।
क्या हो रहा है देश में? क्या हो रहा है? क्या हो रहा है बताइए ना।
सर्वे की बात तो बताई मैंने आपको, ये सर्वे मेरा पर्सनल ओपिनियन थोड़ी है modi जी को लेकर।
कौन से सर्वे की बात बता रही हैं? अब सर्वे तो बिहार में, बिहार के रिजल्ट में ये भी बता रहा था कि भैया महागठबंधन की सरकार आ रही है, लेकिन वहाँ महागठबंधन नहीं आती। सर्वे तो बंगाल में ये भी बता रहा था कि भैया modi जी आने वाले हैं 200 प्लस की सीट लेकर, आया वहाँ पे?
सौ प्लस नहीं लेके आ पाए, बताइए।
लेकिन वहाँ तो उनकी सरकार नहीं थी। आ, गोवा और उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड में तो उन्हीं की सरकार है ना, बीजेपी की सरकार है,
अच्छा, तो यहाँ पर दोबारा आ रहे हैं वो, हैं?
ऐसा कहना है लोगों का, और नेताओं का भी कहना है कि जीत जाएंगे।
कोई नेता नहीं, कुछ नहीं कह रहा, सिर्फ इस देश के दलाल पत्रकार कह रहे हैं जिनके खाते में पंद्रह पंद्रह लाख आए हैं, जिन्हों को दलाली की चंदा राशि मिली है, समझ रहे हैं ना। बाकी किसी ने भी नहीं कहना, बाकी किसी को एक वोट नहीं देना इन्हें। आप ये बात सीधे तौर पे समझ लीजिए, कोई नहीं दे रहा इनको वोट। आपने देखा कि किस तरीके से आज उत्तर प्रदेश के अंदर पेपर लीक हो जाता है, देखा आपने? बच्चे बेचारे स्टेशन के बाहर लेटे हुए थे एग्जाम देने के लिए आज का, और सुबह खबर आती है कि पेपर लीक हो गया। जो सरकार एक पेपर नहीं संभाल सकती वो देश को क्या खाक संभालेगी, बताइए? एक पेपर नहीं संभल रहा सरकार से तो आपको लगता है कि वो देश को संभालेगी? हैं? आपने देश को इतना पागल बना रखा है ना, इतना मूर्ख बना रखा है, आपने ऐसा समझ रखा है कि इस देश में इंसान नहीं गधे रह रहे हो। आप कहते हैं modi जी की दाढ़ी से पाकिस्तान डर रहा है, कभी कहते हैं modi जी की लाल आंख से चाइना डर रहा है। अरे modi जी की अगर दाढ़ी से पाकिस्तान डर रहा है तो सरहद पे जवान काहे के लिए खड़े हैं, बताइए? और सेवा करने का इतना ही शौक है नरेंद्र modi जी को तो सरहद पे जाकर हिफाजत करें सरहद की। जो चाइना ने हमारी जमीन को कब्जा करा है वो वापस दिलाएं, नेपाल ने जो जमीन कब्जा कर रहा है उसको वापस दिलाएं। लंबी लंबी बातें करने से और लंबी लंबी फेंकने से काम नहीं चलता है modi जी, यहाँ कुछ करके भी दिखाना पड़ता है। आपकी तरह नहीं बस झूठ बोलने का आपका काम है और झूठ बोलते रहो। आपकी मन की बात सुनने के लिए आपको प्रधानमंत्री नहीं बनाया इस देश का। चौबीस घंटे आप मन की बात, मन की बात। सुनिए, आपने एक बात मुझे बताइए, आप चौबीस घंटे अपने मन की बात देश की जनता को सुनाते हैं। modi जी अगर अपने वादे के एक भी वादा modi जी का सच्चा होता तो आज आप यहाँ गाजीपुर बॉर्डर पे खड़े होकर इंटरव्यू नहीं ले रही होती, आप बुर्ज खलीफा पे खड़े होकर इंटरव्यू ले रही होती, ठीक है ना। तो modi जी का एक भी वादा सच्चा नहीं है। modi जी ने सौ स्मार्ट सिटी का वादा किया, वो सौ स्मार्ट सिटियों का कोई अता पता नहीं है।
लेकिन उत्तर प्रदेश को स्मार्ट सिटी बना दिया, ऐसा तो उनका कहना है,
दो करोड़ रोजगार, अभी आप कहेंगे कि वो जेवर एयरपोर्ट भी बनाया है भारत देश के पास।
एक्सप्रेस बनाया है।
हाँ आ रहा हूँ आपके, आप जैसे ना पत्रकारों के कुछ फेस देख के इधर करिए और थोड़ा सा इधर करिए, ठीक है। आप जैसे पत्रकारों का मैं चेहरा देख के बता सकता हूँ कि आपके चेहरे पे modi जी की कौन सी तारीफ का पुल आ रहा है। अब भारत के पास में कौन सी एयरलाइंस है बताइए जरा, बताइए, अरे बताइए ना।
लेकिन वो तो कह रहे हैं ना कि स्मार्ट सिटी बनाएंगे, एयरपोर्ट, एयरपोर्ट का उद्घाटन तो किया है ना, शिलान्यास तो किया है, तो एयरलाइंस भी आ जाएंगे,
अब आप सभी सुन लीजिए, अरे आप सभी लोग सुन लीजिए, सुनिए सुनिए, ये अभी इनके जो गले में ना वो सत्ता की दलाली का फेविकॉल अटक गया है, अब इनकी आवाज ही नहीं निकलेगी। ये बताइए modi जी ने कौन सा, अभी आपने एयरपोर्ट की तो बात करी, भारत के पास एयरलाइंस कौन सी है बताइए ना।
तो एयरपोर्ट है तो एयरलाइंस भी आ जाएंगी।
जब फ्लाइट नहीं है एयरलाइंस बना दो, एयरपोर्ट बना दो, हैं मतलब उड़ाने के लिए आप पे जहाज है नहीं, खाली बना दो आपने एयरलाइंस। आपने सब कुछ तो बेच दिया। आप कह रहे हैं हवाई चप्पल वाले को हवाई यात्रा कराएंगे, पहले जनता के पाँव में हवाई चप्पल तो दिला दो, उसके बाद हवाई यात्रा करवाना। और खाली एयरपोर्ट आपने बना दिया, आपके पास में फ्लाइट है नहीं तो उड़ाओगे क्या, सब तो आपने बेच दिया।
आपके पास में पूरा पैसा आ रहा है, आप जैसे लोगों ने देश को गुलाम बनवाया। ध्यान रखिए, जनता ने modi को वोट नहीं दिया, आपने दिलवाया और आपके इस माइक ने। आप modi जी की इतनी तारीफ कर रहे थे, बेहिसाब तारीफ, और अभी भी आपके पास समय है, समय रहते सुधर जाइए, नहीं जनता सुधार देगी, समझ जाइए।
कृषि कानून वापसी का जो फैसला प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने लिया है, कहा जा रहा है कि वो एक मास्टर स्ट्रोक है उत्तर विधानसभा चुनाव को लेकर।
आपको इतने सवाल का जवाब दे दिया, लेकिन इसे कहते हैं ना भैया, तबाह होते भी तबाही नहीं दिखती। ये अंधभक्ति है साहब, इसकी कोई दवाई नहीं बिकती, समझ रहे हैं आप। इनको इतना बता दिया, लेकिन अभी भी ये modi जी की ही तारीफ करेंगी। मास्टर स्ट्रोक,
तारीफ हम नहीं करें, तारीफ मेन स्ट्रीम मीडिया कह रहे कह रहे बड़ा दिल दिखाया है प्रधानमंत्री modi ने।
बड़ा दिल, हाँ। बड़ा दिल, उसने साढ़े छह सौ किसानों की जान ली है, बड़ा दिल कुछ नहीं दिलाया, और उनके ऊपर मुकदमा दर्ज होना चाहिए। हाँ, और मुकदमे के तहत आप ये समझिए उनको सजा सुनाई जानी चाहिए। इस देश का जुडिशरी क्या कहती है, अगर किसी व्यक्ति ने किसी का मर्डर किया है तो उसको सजा सुनाई जाती है ना। साढ़े छः सौ से ज़्यादा। अब आप ये देखिए, देश की जेल के अंदर इतने सारे कैदी कैद हैं, वो भी माफ़ी मांग लेते हैं। माफ़ी किसी समस्या का समाधान नहीं है। माफ़ी तो अगर वो कुलदीप सिंह सेंगर, वो जो बलात्कारी है, वो माफ़ी मांग ले तो ये थोड़ी है कि उसने बलात्कार नहीं कराए। आप माफ़ी मांग के आसान थोड़ी कर रहे हैं, आपने गलती करी है तो आप माफ़ी मांग रहे हैं। और आपका माफ़ी मांगने का पुराना ट्रेंड है। आप अंग्रेजों के ज़माने में आपके माफ़ी वीर सावरकर ने माफ़ी मांगी और आज आपके माफ़ी वीर नरेंद्र modi मांग रहे हैं। तो माफ़ी मांगनी आपकी आदत है और आप माफ़ी मांगते ही रहेंगे। लेकिन हमें सर कटाना मंजूर है, लेकिन सर को झुकाना मंजूर नहीं है, ये बात बता देते हैं।
कंगना रनौत जो है वो कह रही हैं कि modi ने जो modi ने जो फैसला लिया है वो कहीं ना कहीं दबाव में लिया है, ये फैसला नहीं लेना चाहिए था।
कंगना रनावत गवर्नर हैं, बैरिस्टर हैं कंगना रनावत हैं। कंगना रनावत क्या है? प्रधानमंत्री हैं, राष्ट्रपति।
पद्मश्री बॉलीवुड अभिनेत्री,
पद्मश्री आपको पता है कितने का मिला? जितनी आपकी उम्र नहीं है ना, उससे डबल लोग पद्मश्री लेके बैठे हैं। उनके बारे में आप पूछती है जाके, उनके घर में खाने को रोटी नहीं है, जो देश के जवानों को गाली दे रहे हैं, आप उनको लोकप्रियता दे रहे हैं।
लोकप्रियता से तो नहीं चल रहे हैं।
मैं काहे को किलसूँ उसकी लोकप्रियता से, है? मैं काहे के लिए किलसूँ? और लोकप्रियता नहीं कहते इनको, जो देश के जवानों को अपमान करे ना, उनको लोकप्रियता नहीं मिलती, उनको सिर्फ बदले में जूते और चप्पल मिलते हैं। और कंगना रनावत का जब छज्जा टूटता है ना, उनको इतनी आपत्ति नहीं होती जितनी आपको होती है। ये बात आप सीधे तौर पे समझ लीजिए। और कंगना रनावत ने देश के जो जवानों का अपमान किया है ना, ये बात ध्यान रखिएगा, ये देश कभी नहीं भूलेगा। और जब कंगना रनावत और उनके माफी वीर सावरकर जब अंग्रेजों से माफी मांग रहे थे ना, तब देश के क्रांतिवीर फांसी का फंदा चूम रहे थे। अगर राजगुरु सुखदेव और भगत सिंह फांसी का फंदा नहीं चूमते ना, तो कंगना रनावत किसी अंग्रेज के घर में बैठ के उसके जूते और चप्पल साफ कर रही होती। तो ये आज़ादी देश के स्वतंत्रता सेनानियों ने दिलाई है, कंगना रनावत ने नहीं।
बीजे बीजेपी के नेता ये कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री modi ही है।
अरे बीजेपी के नेता की क्या बात सुनेंगे आप?
हाँ, सुन तो लीजिए, सवाल तो सुन लीजिए।
बीजेपी के तो नेता कहते हैं कि modi जी इस देश के बाप हैं, modi जी इस देश के बाप हैं, उनके अरे बीजेपी नेताओं के होंगे दो दो बाप, हमारे एक ही बाप है, हमारे नहीं है दो बाप।
वो कह रहे हैं, सुन, सवाल तो सुनिए।
आपके होंगे modi जी बाप और इस देश के, हमारे बाप नहीं है। आपको शौक है नए नए बाप बनाने का, आप बनाइए, हमें शौक नहीं है कोई भी। हाँ।
तो mohit sharma की बात और राय आपने सुनी कि उनका क्या कहना है किसान मुद्दे को लेकर, और आने वाले विधानसभा चुनाव में भी उन्होंने ये कह दिया है कि जनता पूरी तरह से बीजेपी से त्रस्त है और जनता उन्हें बहुत जल्द जो है सत्ता की कुर्सी से बेदखल करेगी। बने रहिए के साथ। धन्यवाद।